हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 8 January 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी टेलीग्राम पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। जम्मू एंड कश्मीर के बारे में ये न्यूज़ है और ये न्यूज़ किस चीज़ को लेकर है। बेसिकली 2018 में जम्मू एंड कश्मीर में पहली बार प्रॉपर पंचायत इलेक्शन हुए थे। उसका जो टर्म होता है 5 साल वो कंप्लीट हो चुका है और 10 जनवरी के बाद वहाँ पर कोई ऐसी लोकल बॉडीज़ के मेंबर नहीं होंगे, क्योंकि पाँच साल का टर्म कंप्लीट होगा। और सरकार ने कहा कि जब डीलिमिटेशन की एक एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर इलेक्शन होंगे। तो इस स्टोरी को थोड़ा पढ़ते हैं, ये लोकल गवर्नमेंट के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है, इसमें क्या कंसर्न है उस चीज़ को लेकर पढ़ेंगे। सबसे पहले बात की जा रही है कि जो म्यूनसिपल बॉडीज और पंचायत है, जो हमने इलेवेंथ और ट्वेल्थ शेड्यूल पढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, या 73 और 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में बात करते हैं, उसमें 5 साल के टर्म के बारे में डिस्कस करता है, ठीक है। इसके अलावा आ, सरकार ने कहा कि नेक्स्ट इलेक्शन जो है वो डिलिमिटेशन के बाद हो, हो, आ, बाद ही होगा। डिलिमिटेशन का मतलब होता है कि जब एक रिस्ट्रिक्शन लगी होती है असेंबली सीट पर या लोकसभा पर, तो उसको लेकर आ, एक कमीशन बनता है, डिलिमिटेशन कमीशन, और उसको प्रेसिडेंट साहब अपॉइंट करते हैं। इसके अलावा उसमें इलेक्शन कमीशन उसको असिस्ट करता है और इसकी जो डिसीजन होते हैं ना, ये बाइंडिंग होते हैं, कोर्ट उसमें बहुत ज़्यादा इंटरवेंशन करता नहीं है। सेवेंटी टू आर्टिकल के अंदर इसमें मेंशन किया गया है। इसके अलावा डिलिमिटेशन की अगर हम बात करते हैं, अगर आप लोकसभा के बारे में देखेंगे तो 2026 तक वो रिस्ट्रिक्टेड है, उसके बाद वहाँ पर चीज़ें बदलेंगी, सीट बढ़ेंगी। आ, आपको पता होगा जब वुमेन रिजर्वेशन बिल पास किया गया था पार्लियामेंट में, तब ये बोला गया कि दो हज़ार उनतीस से वो लागू हो सकता है, क्योंकि वो डिलिमिटेशन के बाद ही लागू किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये बताया गया कि अभी कुछ एमपी, 6 एमपी है बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर में, और इसमें डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के कुछ मेंबर हैं, बाकी कोई ऐसा नहीं होगा जो रिप्रेजेंट करे एक तरीके से लोगों को, क्योंकि असेंबली 2018 के बाद से ही वहाँ पर भंग कर दी गई थी। लास्ट इलेक्शन असेंबली का 2014 में हुआ था, 2018 में इलेक्शन वहाँ पर, वहाँ पर 2018 से 2024 आ गया है, वहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लागू है। और उसके बाद हमने पढ़ा कि 2019 में दो यूटी के अंदर चेंज किया गया था, यूटी जम्मू एंड कश्मीर और यूटी इसमें लद्दाख में। और बाद में अभी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है कि एक पर्टिकुलर डेट से पहले वहाँ पर स्टेटहुड का दर्जा दिया जाए और इलेक्शन करवाया जाए, वो सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर डिस्कस किया गया है कि भाई फंडिंग को लेकर दिक्कत आएगी, रिप्रेजेंट कौन करेगा, उसी चीज़ के बारे में बात है। स्टेटहुड के बारे में लगातार डिस्कस हो रहा है और स्टेटहुड के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी है कि स्टेटहुड का एक तरीके से डायरेक्शन के थ्रू आप इम्प्लीमेंट करेंगे और वहाँ पर इलेक्शन करवाएंगे असेंबली का। इसके बाद पंचायत के लिए 29 सब्जेक्ट्स होते हैं 73 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू, और जो म्यूनसिपल को काउंसिल है या म्यूनसिपलिटी है उनके लिए 18 सब्जेक्ट्स होते हैं 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। तो उसके बारे में बताया गया। 2020 में यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया था कि जम्मू एंड कश्मीर में पंचायती राज एक्ट 1989 जो अमेंडमेंट किया गया और उन्नीस सौ तिरानवे के जो पंचायती राज के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है वो सारे के सारे लागू किए जाएंगे, इसके बारे में डिस्कस किया गया। जम्मू एंड कश्मीर में डिलिमिटेशन के बारे में इसलिए बात हो रही है क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में डिलिमिटेशन की एक्सरसाइज नहीं हुई थी, इसलिए उसको अब कंप्लीट किया जा रहा है। इसके बाद भारत के दो नेबरिंग कंट्री के बारे में बातचीत हो रही है, जिनमें से एक बेसिक न्यूज़ है बांग्लादेश, जो हमने ऑलरेडी पढ़ा था। बांग्लादेश के अंदर इलेक्शन होते हैं, शेख हसीना की पॉलिटिकल पार्टी के ही लोग खड़े थे क्योंकि दूसरी ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी ने जो है वो वोटिंग से अपने आप को रिफ्रेन किया था। और बांग्लादेश के अंदर इलेक्शन में डेफिनेट सी बात है, जब एक ही पॉलिटिकल पार्टी के लोग खड़े होंगे तो जीत किसकी होगी, तो शेख हसीना लगभग सीटें जो है वो जीत चुकी इसमें से, और 300 में से 200 तो ऑलरेडी जीत चुकी है और काउंटिंग अभी भी चल रही है, तो मे बी ये 200-250 का नंबर पास पार कर जाए। इसके अलावा जो मालदीव वाली न्यूज़ है वो बाद में इस पेज पे नहीं है, लेकिन वो इम्पोर्टेंट है, उसके बारे में पढ़ेंगे। जीएसटी रेवेन्यू को लेकर डिस्कस किया गया। हमने थोड़े दिन एक पीपीटी, थोड़े दिन पहले जब जीएसटी का मंथली डेटा आता है तो जीएसटी की पीपीटी पढ़ी थी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स कैसे इंप्लीमेंट हुआ, कौन कौन से टैक्सेस इसके अंदर अभी भी एग्जेम्प्टेड है, कौन से इसमें लागू किए गए हैं, वो सारी चीज़ें। और स्लैब्स के बारे में पढ़ा, 5%, 12%, 18%, 28%, जीएसटी काउंसिल के बारे में पढ़ा, वो सारी चीज़ें पढ़ी। लेकिन यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है कि देश के अलग-अलग राज्यों में जीएसटी रेवेन्यूज़ की जो ग्रोथ रेट है वो डिफरेंट है। जैसे अगर आप देखेंगे एमपी में 18%, साढ़े अठारह परसेंट, महाराष्ट्र अठारह पॉइंट बीस है, कर्नाटका अठारह दस है, हरियाणा सत्रह साठ है, तो ये डिफरेंसेस है। इसके अलावा गुजरात, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, राजस्थान, बिहार, आंध्र प्रदेश, ये अलग-अलग स्टेट के अंदर जो जीएसटी कलेक्शन की जो ग्रोथ रेट है उसका एक डिफ्रेंशिएट किया गया है। इसके अलावा ये बताया गया कि ग्रोथ, ये जो गुजरात की अगर हम जब बात करते हैं तो ये रिच स्टेट है, लेकिन वहाँ पर रेवेन्यू कम जनरेट हो रहा है, तो क्या ये वीकर ग्रोथ को इंडिकेट करता है? तो ये इंडिकेट करता है जीएसटी और जीडीपी को बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि इंटीग्रेट किया जाता है। अगर जीएसटी कलेक्शन लगातार इंक्रीज हो रहा है तो इसका सीधा मतलब ये होगा कि देश की जीडीपी में भी ग्रोथ रेट बढ़ेगी। जीएसटी कलेक्शन एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि जीएसटी का सामान्यतः मतलब ये होता है कि लोग खर्चा कर रहे हैं तभी तो जीएसटी दे रहे हैं, है ना। तो कंजप्शन बढ़ेगा और कंजप्शन बढ़ेगा तो डेफिनेटली वो गेम चेंजर है। आ, इसमें बहुत ज़्यादा डेटा दिया गया। अगर आप दो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखेंगे तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़्यादा क्लियर है कि कंजप्शन जो है वो कुछ स्टेट में अभी आ, कम है, लैग कर रहा है, और अगर आ, दोनों ही जीएसटी बढ़ता है तो भाई जीडीपी ग्रोथ रेट भी बढ़ेगी, इसमें डाउट नहीं है। वेज ग्रोथ जो है वो कम है, ये एक बड़ा इशू है कि इस रिसर्च के अंदर पाया गया कि वेज की जो ग्रोथ है या जो होनी चाहिए प्रॉपरली वो कहीं ना कहीं कई स्टेट में अच्छी खासी नहीं है। कई अलग अलग क्रिटिकल फैक्टर है जो कंजप्शन ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, वो इम्पैक्ट कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आप कंजप्शन डिमांड के बारे में बात करते हैं तो वो एक वीक है, और ये गुड्स एंड सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में जो हाउस होल्ड बिलोंग करते हैं अपर इनकम ब्रैकेट से, पीएफसी के ग्रोथ का डेटा आया था जिसमें बताया गया था कि जो पीरियोडिक हाउस होल्ड सर्वेज होते हैं उसके अंदर ये मेंशन किया गया है जो कंजप्शन रेट है, कंजप्शन ग्रोथ है वो बहुत अच्छी है नहीं। इसके अलावा आ, ये भी बताया गया कि देश के अलग-अलग राज्यों में जो जी जीएसटी कलेक्शन रेट है बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट कर रही है। इवन अगर आप देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर में 29.8% का ग्रोथ रेट जो कि बहुत ज़्यादा हाई है। मणिपुर जो एक तरीके से वायलेंस हिट स्टेट है 17.5 फीसद। इसके अलावा जो सरप्राइजिंग नंबर है वो है मिजोरम के 49%, नागालैंड 35%, अरुणाचल प्रदेश जो है वो 33% जो है वो एनालिसिस किया गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस अफेयर और bank ऑफ बड़ौदा के डेटा के एनालिसिस के थ्रू। ठीक है, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा डेटा यहाँ पर दिया गया है। आप लोगों के लिए एक सवाल है और इस सवाल में दो तीन पार्ट्स में सवाल है। पहला अगर हम बात करें तो ये जीएसटी जो है वो किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू बेसिकली इम्प्लीमेंट किया गया था, और जीएसटी के बाद अगर हम बात करें देश में टोटल कितने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो चुके हैं, पहला। सेकंड अगर हम बात करें इसी से रिलेटेड है, जीएसटी काउंसिल को कौन चेयर करता है, ये आपको नीचे कमेंट करना है। ये दो, एक ही क्वेश्चन है दो पार्ट के अंदर। इसके अलावा हम जाएंगे सीधा यहाँ पर पेज नंबर फोर पर। पेज नंबर फोर पर सबसे पहले एक छोटी सी न्यूज़ उसको पढ़ लेते हैं। सब यहाँ पर मेंशन किया गया है सुप्रीम कोर्ट एक हिस्टोरिकल जजमेंट आने वाले टाइम में दे सकता है बिल्किस बानो केस के अंदर। ये बिल्किस बानो केस क्या है, 2002 में जब गुजरात के अंदर वायलेंस हुए तब एक हीनियस क्राइम कह सकते हैं, घृणित क्राइम हुआ और गैंग रेप और एक तरीके से एक छोटे से बच्चे की हत्या कर दी गई थी। तो उसके जो आरोपी थे उसको रिलीज़ कर दिया गया था गुजरात गवर्नमेंट ने। उन्होंने क्यों किया? उन्होंने कहा कि ये हमारी रिमिशन पॉलिसी है, अगर 15 साल आई थिंक 15 या 20 साल कंप्लीट होने के बाद रिलीज़ किया जा सकता है। तो लगभग 20 साल का टेन्योर उनका कंप्लीट हुआ और वो रिलीज़ कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट की बेंच जो हेड की जा रही है बीवी नागरत्ना के द्वारा, और वो इसमें अपना जजमेंट देगी कि गुजरात गवर्नमेंट के डिसीजन को चैलेंज किया गया है। 2002 के राइट्स में जो गैंग रेप और मर्डर हुआ था उनकी फैमिली का, उस केस में ये हियरिंग होगी। और इसमें कई सारे पक्ष पहले भी हुए हैं, जैसे इसकी जो पूरी की पूरी हियरिंग हुई थी वो महाराष्ट्र के अंदर हुई थी और ये केस जो है वो गुजरात गवर्नमेंट से रिलेटेड है। तो इसमें महाराष्ट्र भी एक इंटरफेयर करता था कि महाराष्ट्र में अगर ये हियरिंग हुई तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट को डिसाइड करना चाहिए, जो काफ़ी वीक स्टेटमेंट है, क्योंकि अगर क्राइम गुजरात में हुआ है तो पॉलिसीज़ का जो इम्पैक्ट है वो उसी स्टेट की पॉलिसीज़ का इम्पैक्ट पड़ेगा। ऐसा नहीं कोई व्यक्ति अगर क्राइम वहाँ करता दूसरे स्टेट में उसको सज़ा मिलेगी। बेसिकली क्राइम के बेसिस पर ही एक तरीके से उसको सज़ा होगा। और उसमें आ, इनको रिलीज़ करने को लेकर काफ़ी ज़्यादा पहले भी वो एक तरीके से डिबेट हुई थी। इसमें दो पक्ष हैं। अगर आप एज ए अगर आप क्रिमिनल देखेंगे तो डेफिनेटली इस इस केस को, इस क्राइम को बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लेकिन दूसरा एक पक्ष ये है कि अगर कोई व्यक्ति 20 साल की सज़ा कंप्लीट कर रहा है तो उस केस में क्या स्टेट गवर्नमेंट रेमिट कर सकती है, उनको रिलीज़ कर सकती है? ये डिबेटेबल है। बेसिकली दोनों पक्ष हो सकते हैं, सही और गलत का एक अलग इशू। अगर आप लीगल पर्सपेक्टिव से बात करें तो दोनों पॉइंट इसमें डिबेटेबल है। इसके बाद हमने पहले ही पढ़ा था मालदीव्स के बारे में। मालदीव्स बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। मालदीव्स में न्यूज़ में रहने के अपने अपने एक वजह है। मालदीव्स के अंदर सरकार बदली और म्यूजियो करके यहाँ के नए प्रेसिडेंट बने। ये थोड़ा सा माना जाता है कि भाई एंटी इंडिया है और इंडिया आउट कैंपेन जैसे नेगेटिव कैंपेन के साथ कनेक्टेड रहे हैं इनके। अभी हुआ क्या है, भारत के प्राइम मिनिस्टर गए थे लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप में आ, उन्होंने एक ट्वीट किया, सिंपली कुछ फोटोग्राफ क्लिक करवाई और एक ट्वीट किया कि भाई कुछ दिन तो गुजारो लक्षद्वीप में, यानी लक्षद्वीप के टूरिज्म को सपोर्ट करने के लिए इंडिकेट किया। मालदीव इसे चिढ़ गया है। मालदीव क्यों एक तरीके से डरता है? मालदीव का के लिए एक इम्पोर्टेंट ये है कि अगर आप किसी भी आइलैंड कंट्री में देखेंगे ना, टूरिज़्म बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कोई बहुत बड़ी इकोनॉमी तो है नहीं कि दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी यही है, लेकिन ये कंट्री डिपेंड करती है टूरिज़्म के ऊपर। और टूरिज़्म में आएंगे कौन भाई? 140 करोड़ की आबादी का देश है, हम नहीं जाएंगे तो जाएगा कौन, है ना। अगर भारत के लोग अगर नंबर कम होता है तो डेफिनेटली ये इनकी इकोनॉमी को डायरेक्ट हिट करने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आ, कुछ जो बहुत बुरा हुआ है बेसिकली, जब आप भारत के प्राइम मिनिस्टर ने कभी आ, किसी कंट्री के अगेंस्ट ट्वीट करते भी नहीं है, करना भी नहीं चाहिए अगर आप इस तरह के प्लेटफॉर्म पर होते हैं, एक डेकोरम होता है। तो इनके मिनिस्टर्स ने क्या किया, आ, भारत के अगेंस्ट कुछ ट्वीट करे, आ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट पर्सनल ट्वीट किए। हमारा पॉलिटिकल डिफरेंसेस होना अलग बात है, कोई भी व्यक्ति अगर हमारी किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर वो बैठा है और वो उसका फॉरेनर स्पेशली वो क्रिटिसिज्म करता है, कोई ऐसे डेरोगेटरी कमेंट करता है, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होने चाहिए। मालदीव्स गवर्नमेंट को फोर्स किया गया कि भाई इनके तीन मिनिस्टर को हटाइए, ये सही नहीं है। और उन्होंने जो स्टेटमेंट करी है मालदीव्स के मिनिस्टर ने, वो बहुत ही डेरोगेटरी, बहुत ही रेसिस्ट, हेटफुल है भारत के अगेंस्ट, प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट पर्सनली उनको टारगेट किया गया। इसके अलावा इससे इम्पैक्ट क्या पड़ा? इम्पैक्ट डेफिनेटली मैंने जैसे कि बताया कि बहुत बड़ी इकोनॉमी नहीं है, तो भाई ये एक तरीके से इनके ऊपर इम्पैक्ट इसलिए पड़ेगा क्योंकि मालदीव्स डिपेंड करते टूरिज़्म पर और बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर जाते हैं। तो यहाँ पर इसके बाद तीन मिनिस्टर को सस्पेंड करना पड़ा, डिप्टी मिनिस्टर थे। आ, ये टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इनको चाइना में जाना है। पहली विजिट इनकी तुर्की में हुई थी, अभी सेकंड विजिट चाइना में जाना है। हालांकि ये बोलते हैं कि हम लोग प्रो चाइनीज नहीं, हम प्रो मालदीव्स हैं। Let's see, Mauritius sorry pre Mauritius हैं, लेकिन लेट्स सी ये क्या करते हैं क्या नहीं करते। इसको लेकर इनकी कंट्री के अंदर भी प्रोटेस्ट हुआ है। बेसिकली इनके जो लीडर्स हैं जैसे अब्दुल्ला शाहिद है, इसके अलावा मोहम्मद नशीद है, या इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जो रिशन में प्रेसिडेंट रहे हैं इब्राहिम सोली, उन्होंने कहा कि ये स्टेटमेंट सही नहीं है और ये एक बड़ी और इम्पोर्टेंट नेबरिंग कंट्री के साथ बायलैटरल रिलेशन को डैमेज करेगी बुरी तरीके से। तो इस तरह की स्टेटमेंट से गवर्नमेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव है उनको रिफ्रेन करना चाहिए। इनकी मिनिस्ट्री ने भी एक तरीके से एक नोट पब्लिश करा कि इस तरह के कमेंट्स एक्सेप्टेबल नहीं होंगे और जो भी इस तरह के कमेंट्स करेगा उसके अगेंस्ट एक्शन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ मॉरिशस लेगी। लेट्स सी क्या करते हैं क्या नहीं। आ, इसके बाद राजनाथ सिंह जो हमारे DEFENCE मिनिस्टर हैं वो जाएंगे यूनाइटेड किंगडम के अंदर थ्री डे की विजिट पर। ये विजिट इंटरेस्टिंग है क्योंकि 20-22 साल के बाद कोई पहली बार भारत के DEFENCE मिनिस्टर, 22 साल बाद भारत के DEFENCE मिनिस्टर जो है वो जाएंगे यूके के अंदर। इससे पहले जो गए थे जॉर्ज फर्नांडिस, वो भी बीजेपी के ही थे और या कह सकते हैं NDA के अलायंस थे, और अभी भी NDA गवर्नमेंट के ही रिप्रेजेंटेटिव, यानी पिछले 22 साल में कोई DEFENCE मिनिस्टर की विजिट नहीं हुई यूके के अंदर। ये कुछ इंडिकेट ज़रूर करता है। इसके अलावा 2022 में प्लान था लेकिन कैंसिल कर दिया गया था, कहा गया कोई प्रोटोकॉल रीजंस हैं, इसमें कई सारी चीज़ों को लेकर डिस्कशन होगा। मेन क्या है, सिग्निफिकेंट क्या है इस टर्म का, एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप इस विजिट के मायने देखेंगे। 22 साल बाद कोई विजिट होती है तो उसके डेफिनेटली मायने होते हैं। स्ट्रेटजी और डिप्लोमेसी के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये, और इसके क्या आउटकम निकलते हैं वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन मेन क्या है, दोनों कंट्री के बीच में मिलिट्री कोऑपरेशन को बढ़ाना, DEFENCE एंड इंडस्ट्रियल पार्टनरशिप को बढ़ाना, ये इंपॉर्टेंट है। और इनॉग्रल किया जाएगा, इनॉग्रल जो हुई थी अभी two plus two dialogue, two plus two dialogue जब डिस्कस होता है तो इसका मतलब ये होता है कि फॉरेन और DEFENCE मिनिस्टर जो है वो डायलॉग्स करेंगे, तो इसके बारे में बात होती है। इसके अलावा इंडिया और यूके जो है वो जनरल इलेक्शन के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, 2024 में इलेक्शन होने वाला है और उसमें एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करके। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अगर हम बात करते हैं तो भाई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का अगर आप सिंपल टर्म्स में बात करें तो चीज़ों को सिंप्लीफाई करना या जो कस्टम लगता है उसको मिनिमाइज़ करना, कस्टम को जीरो करना कुछ प्रोडक्ट पर, या ट्रेड को स्मूथ बनाना, बेसिकली ये एक मायने होता है। फ्री ट्रेड में ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही आप कोई टैक्सी नहीं लग रही है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में बिल्कुल सिंप्लीफाई किया जाता है, कुछ चीज़ें एग्जेम्प्टेड कर दी जाती है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। हालांकि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का जो प्रोसीजर है उसको फॉलो करेंगे union commerce minister, union trade minister, उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है। इसके बाद एक इम्पोर्टेंट समिट हुई और हर साल जो होती है, प्राइम मिनिस्टर ने अटेंड किया fifty eighth all India conference of director general and inspector general of police, ये जयपुर के अंदर हुई। इसके अंदर कई सारी इंपॉर्टेंट बातें उन्होंने बोली, तो पढ़ेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर मिलती है एग्जाम ओरिएंटेड तो उसको ज़रूर हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बारे में क्रॉस चेक करेंगे कि क्या इसकी सिग्निफिकेंट है। तो भारत के प्राइम मिनिस्टर ने जो थ्री डेज़ की एक समिट थी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस की या डीजीपीज़ की, उसको संबोधित किया और इसमें कई सारी इंपॉर्टेंट बातों के बारे में डिस्कस किया। सबसे पहले बताया कि गवर्नमेंट ने एड्रेस किया कि एक थ्री डे की जो annual director general of police की कॉन्फ्रेंस थी जयपुर के अंदर, उसके बारे में, और उन्होंने सोशल मीडिया का यूज़ इफेक्टिवली करने के बारे में डिस्कस किया। उन्होंने साइबर रिलेटेड क्राइम्स को कैसे हैंडल करेंगे आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर के अंदर, उसको लेकर डिस्कस किया। एक पॉजिटिव इमेज बनाई है पुलिस के बारे में, लोग आ, बहुत अच्छा नहीं ऑब्जर्व करते, तो भाई वो पॉजिटिव इमेज आपको बनानी पड़ेगी और वो आप एक्शंस के थ्रू ही बनाएंगे। इसके बाद यहाँ पर नेचुरल कमिटीज़ और डिज़ास्टर रिलीफ में किस तरीके से पुलिस सोशल मीडिया का यूज़ कर सकती है इन्फॉर्मेशन को एडवांस करने में, लोगों से कनेक्ट रहिए। जब आप फ्रेंड पुलिस अगर आप देखेंगे पीपल फ्रेंडली बनेगी तो भाई लोगों से कनेक्ट रहिए। फर्स्ट विलेजेस ऑफ इंडिया की अगर हम बात करते हैं, जैसे बॉर्डर विलेजेस, वहाँ पर कैसे कनेक्टिविटी बढ़ाएंगे, ये इंपॉर्टेंट है। तीन नए क्रिमिनल लॉज के बारे में डिस्कस किया गया कि ये क्रिमिनल जस्टिस को और ज़्यादा सिस्टमेटिक करेंगे और क्रिमिनल लॉज के थ्रू ये बताया गया कि ये एक तरीके से चेंज है जिसमें सिटीजन फर्स्ट, डिग्निटी फर्स्ट और जस्टिस फर्स्ट, ये टाइटल जो है इनका दिया गया है। और हमें डंडा की बजाय डाटा पर काम करना पड़ेगा। लोग पुलिस को जनरली माना जाता है कि डंडे के बेसिस पर ये रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हैं, बट वो नहीं होना चाहिए, फोर्सफुली नहीं होना चाहिए, रूल्स एंड रेगुलेशन के बेस पर हमें फंक्शन करना चाहिए। इसके अलावा भारत के प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हमें एक तरीके से इमोशनल स्पिरिट को पीछे रखते हुए इन लॉज को इनेक्ट करना पड़ेगा और डेफिनेटली हमें इस दौरान वुमेंस रिलेटेड इश्यूज़ को सेंसिटाइज करना, गर्ल्स के राइट को प्रोटेक्शन करना, ये लॉज के थ्रू प्रोवाइड किया गया है। इसके अंदर आगे तो ये बताया गया बेसिकली कि क्या क्या टॉपिक डिस्कस किए गए, जैसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग एक इंपॉर्टेंट है, साइबर थ्रीट एक इंपॉर्टेंट है, रेडिकलाइजेशन है, फ्रॉडलेंट है, इश्यू ऑफ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स है, ये सारे इश्यूज है जो आज के टाइम पे एमर्जिंग है। और जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक थ्रीट है जो बड़े तरीके से चैलेंज करता है। इसके अलावा रिसेंट टाइम में इंडियन नेवी के एफर्ट को इसमें इंडिकेट किया गया कि भाई जैसे भारत की नेवी ने पंद्रह इंडियंस को और जो टोटल ट्वेंटी वन पीपल है उनको कैसे रेस्क्यू किया अरबियन सी में, उसके बारे में हमारा जो स्पेस मिशन है आदित्य एल वन, इसके बारे में डिस्कस किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इस डीजीपी और आईजीपी पुलिस की जो मीटिंग थी उसके अंदर भारत के prime minister, union home minister और हमारे एनएसए इन सब ने डिस्कस किया। इसके बाद हम जाएंगे सीधा साइंस वाले सेक्शन के अंदर। आईआईटी दिल्ली की टीम ने एक high resolution landslide risk map जो है तैयार किया इंडिया में। क्या है ये basically? Indian landslide susceptibility map जो नेशनल स्केल पर काम करेगा और इसके अंदर कंट्री की कोई लोकेशन को लीव नहीं किया जाएगा। ये जो मैप एंड रिसर्चर है ये बताता है कि जर्नल इंडिकेट करता है 2024 के फरवरी इश्यू में ये रिलीज़ किया जाएगा। क्या इसके अंदर खास है? लैंडस्लाइड्स में क्या चीज़ें होती है, लैंडस्लाइड क्या है? लैंडस्लाइड एक तो यूनिक और डेडली प्रॉब्लम है, माउंटेन और हिली एरिया में आपको देखने को मिलेगी। ये आ, कम वाइड स्पीड होती है, इसको ट्रैक करना इतना इजी नहीं है। आ, इसके अलावा इसको सैटेलाइट्स के थ्रू स्टडी करना भी चैलेंजिंग है। लैंडस्लाइड हैपन होता है एक लोकलाइज्ड एरिया में जो वन टू टू परसेंट कंट्री को अफेक्ट करता है। इसके अलावा डेटा की अगर हम बात करते हैं, बहुत ही कम डेटा है, सफिशिएंट डेटा नहीं है कि टिपिकली मशीन लर्निंग मॉडल्स को इसके लिए तैयार किया जा सके। रिसर्चर का एनालिसिस बताता है कि सिक्सटीन फैक्टर हैं जो एरिया को सस्पेक्टिबिलिटी बनाते हैं लैंडस्लाइड्स के लिए, और इनकी इंफॉर्मेशन को जब हम कलेक्ट करते हैं होल कंट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मशीन लर्निंग मॉडल जो यूज़ किया जाता है प्रोजेक्शंस के लिए आ, सभी एरियाज़ के अंदर, ये लैंडस्लाइड डेटा के हिसाब से आ, अगर हम बात करें तो उसमें यूज़ किया जाता है। और लैंडस्लाइड जो है वो कोई पर्टिकुलर प्लेस, ज़रूरी नहीं कि एक पर्टिकुलर प्लेस पर हैपन हो, ये एनसेम्बल कर सकती है कि एक पर्टिकुलर एरिया सस्पेक्टिबिलिटी के हिसाब से एक इम्पोर्टेंट पार्ट है और वहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि लैंडस्लाइड की घटना हो। जैसे इंडिया के अंदर लैंडस्लाइड जनरली कहाँ होती है, माउंटेन एरियाज़ के अंदर। आपने देखा होगा जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इस बेल्ट के अंदर आपको ज़्यादातर आपको लैंडस्लाइड इस तरह की इवेंट्स जो है वो देखने को मिलेंगे। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। एडिटोरियल में एक छोटा सा आर्टिकल हमें पढ़ना है और उसी के बारे में वो आर्टिकल की न्यूज़ हमने ऑलरेडी कवर करी है, वो है आदित्य एल वन के बारे में। आदित्य एल वन के बाद क्या, और आदित्य एल वन क्या एक गेम चेंजर है इसरो का मिशन की अगर हम बात करते हैं, ए न्यू हाई करके टाइटल दिया गया है, इसके बारे में पढ़ेंगे। इसरो को हेल्प करनी चाहिए कि हर एक व्यक्ति इसको एंजॉय करे और जो साइंस मिशन के जो रिजल्ट्स हैं, जो फ्रूटफुल मिशंस रहे हैं, उनको भी आ, हर कंट्री एंजॉय करे, ये टारगेट होना चाहिए। जनवरी छः को, छः इवनिंग को एक कमांड ट्रांसमिटेड हुआ साइंटिस्ट के द्वारा और engineer of Indian Space Research Organisation ने ये कहा कि भाई आदित्य एल वन स्पेसक्राफ्ट जो है वो जो एक मैन्यूवर है जो गाइड कर रहा है ऑर्बिट के अराउंड, वो अपनी इमेजिनरी पॉइंट ऑफ प्लेस के अंदर पहुंच चुका है। यानी आदित्य एल वन अपनी डेस्टिनेशन पर जो है वो लैग्रेंज जो पॉइंट है वहाँ पर पहुंच चुका है। और इसके अलावा अनफेटेड व्यू अगर हम बात करते हैं जो एक्सपेक्टेड है life time of five year, Aditya L one जो है वो एक ऑब्जर्वेटरी क्लास सोलर मिशन है जो स्टडी करेगा बेसिकली सन को और उसके सेवन इंस्ट्रूमेंट्स को, जैसे वी ई एल सी है, एक क्रोनोग्राफ है जो स्टडी करता है इसकी upper most layer of the sun के एटम्स पर। इसके अलावा शूट है जो अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप है। इसके बाद सोलेक्स है या हेल वन ओ एस है जो स्टडी करता है सोलर फ्लेयर को, कोरोनल मास इजेक्शंस को। इसके बाद एस्पेक्स है एंड पापा करके वर्ड यूज़ किया गया, ये स्टडी करते हैं सोलर विंड को और प्लाज्मा को। इसके बाद डिजिटल मैग्नेटोमीटर्स है जो मेजर करेंगे property of the magnetic field जो इस स्पेसक्राफ्ट के आसपास आपको देखने को मिलेंगी। इसरो की जो ये लैग्रेंज पॉइंट है एल वन, ये 1.5 किलोमीटर डिस्टेंस इसकी है from the earth, earth sun direction के अंदर, और one of the five Lagrange point है अर्थ सन सिस्टम के अंदर, बिकॉज इसकी ग्रेविटेशनल ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस जो है वो इन बॉडीज़ के अंदर ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। इसके बाद स्मॉलर बॉडी जो होगी यहाँ पर वो एक्सपीरियंस नहीं करती कि एक टग होगा दोनों के बीच में। सो आदित्य एल वन जो है वो एल वन के बाद अगर हम बात करें ये बहुत ही कम फ्यूल का यूज़ करेगा। और साइंटिफिक मिशन की अगर हम बात करते हैं तो ये इम्पोर्टेंट है, एक थ्रस्टर की तरह काम करेगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में आदित्य एल वन एक सप्लीमेंट है इंडिया की जो सक्सेस स्टोरी रही है जो सन को ऑब्जर्व करने को लेकर। इससे पहले कोडाईकनाल सोलर ऑब्जर्वेटरी थी जो नाइन जीरो वन से ऑपरेशन में है और जो इंडिकेट करती है हमारे स्पेस की लॉफ्टिंग को लेकर। इसके अलावा अगर हम बात करें अभी एक्सपोसेट मिशन जो है हमने लॉन्च किया एक जनवरी को, हम लोग ओनली कंट्री बने, ओनली सेकंड कंट्री बने दुनिया में जहां पर एक्सरे पोलरीमेट्री सैटेलाइट हमने लॉन्च किया एट ईयर के, के बाद एस्ट्रोसेट के, और जो सेवरल हाइज पर पहुंचा एस्ट्रोसेट एक और इम्पोर्टेंट मिशन था। इसके बाद अगर आप इंपॉर्टेंट इश्यूज़ के बारे में डिस्कस करते हैं, जैसे इस तरह की अचीवमेंट को लेकर पब्लिक परसेप्शंस क्या है। फॉर एग्जांपल आदित्य एल वन और एस्ट्रोसेट जो है वो आ, इंडिया के इम्पोर्ट इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इनको अगर आप कंपैरिजन करते हैं जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप से जो थ्री स्पेस एजेंसी के द्वारा ऑपरेट किया जाता है, तो वो एक डिफरेंट होगा, उसकी एबिलिटीज़ को लेकर डिफरेंसेस हो सकते हैं। इंडियन स्पेसक्राफ्ट कैप्चर कर रहा high resolution photograph of cosmos and डिजुलाई उनको डिजुला डिजुलू डिल्यूजन कर रहा है बेसिकली। और इसके अलावा ये फेयर नहीं है कि आप एक इस तरह का एक कंपैरिजन भी करें। फॉर एग्जांपल इसरो ने बहुत चीज़ें करी है और बहुत सारी चीज़ें आने वाले टाइम में करने वाला है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि वो खुद का और कोलैबोरेट करे इंस्टीट्यूशन से जो पब्लिक आउटरीच पर काम करे, यानी जितने भी स्पेस मिशन है इनका बेनिफिट पब्लिक को हो, कम्युनिटीज़ को हो, साइंस कम्युनिकेशंस हो और रेगुलर इंटरवल्स पर इसको लेकर डिस्कशन होना चाहिए। पीपल सेंट्रिक होना चाहिए। डेफिनेटली बात, जब आप साइंस के बारे में बात कर रहे हैं तो साइंस साइंस के जो रिसर्च होंगे, साइंस के इम्पैक्ट को वो पीपल फ्रेंडली बनाना, ये हमारा टारगेट होना चाहिए। और ये सारे रिक्वायर करते हैं ह्यूज फंड को। हालांकि इसरो का जो बजट है वो डेफिनेटली बढ़ा है, इस बजट को और ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है इस तरह का एक एस्टिमेशन, यानी हमें इसरो की फंडिंग को और ज़्यादा एक्सपेंड करने की भी रिक्वायरमेंट है, तो इसके बारे में डिस्कस किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाले पेज पर, तो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में एक टॉपिक डिस्कस किया गया है कि देश के अंदर एक अभी भी प्रॉब्लम है चाइल्ड मैरिज की, और चाइल्ड मैरिजेज को लेकर एक डेटा आता है जिसमें आ, ये बताया गया कि वेस्ट बंगाल के अंदर ये नंबर अभी भी ज़्यादा है, यानी देश के अंदर अगर हम चाइल्ड मैरिज की बात करते हैं तो भाई वेस्ट बंगाल के अंदर ये अभी भी ज़्यादा देखने को मिलता है। एक स्टडी हुई लैंसेट पेपर जिसमें टाइटल किया गया prevalence of girl and boy child marriage across state and union territories in India 93 2021। एक रिपीटेड क्रॉस सेक्शनल स्टडी हुई जो हाईलाइट कर रही है कि पाँच में से हर एक लड़की का, यानी पाँच में से एक लड़की की जो शादी है वो बिलो लीगल एज की जा रही है, यानी 18 साल से कम में शादी की जा रही है। और अभी डिबेट हुआ था कि लड़कियों की एज और लड़कों की एज को सिमिलर करना 21, तो क्या इस चीज़ को ये लोग एक्सेप्ट करेंगे, ये एक बड़ा सवाल होगा। इसके बाद ये बताया गया कि लार्जेस्ट एब्सोल्यूट इंक्रीज है हेड काउंट के अंदर, और ये देखने को मिला वेस्ट बंगाल में। इसका सीधा मतलब ये होगा कि भाई 32% इंक्रीज हुआ है, यानी 5 लाख बच्चों की शादी यहाँ पर गर्ल्स की शादी हुई है एज ए चिल्ड्रन, यानी 18 साल से पहले। और इसमें दिक्कत क्या आती है ना, पहले तो 18 साल से कम अगर आप शादी करते हैं तो फिर अर्ली प्रेगनेंसी, अर्ली बच्चे होना, उसके बाद हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न्स होते हैं, मेंटली प्रॉपर मैच्योर नहीं होता जब 18 साल से नीचे के बच्चे हैं। इसके अलावा रिसर्च के अंदर एनालिसिस भी किया गया कि सरप्राइजिंगली जहाँ पर कोई लिटरेसी रेट बहुत ज़्यादा है वहाँ पर चाइल्ड मैरिज नहीं होगी, ऐसा कोई रिलेशन नहीं है। एक इंडिकेट किया गया कि भाई कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसी है, सम डिस्ट्रिक्ट्स ऐसी हैं जो डिसप्रोपोर्शनलिटी हाई नंबर रखती है, यानी जो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड भी हैं और आ, कहीं ना कहीं वहाँ पर भी चाइल्ड मैरिज का जो रेशियो बहुत ज़्यादा है। यानी कई बार जैसे हमारे यहाँ पर कहावत होती थी कि पढ़े लिखे व्यक्तियों, ज़्यादा पढ़े लिखे व्यक्तियों का ज़्यादा दिमाग ख़राब हो सकता है, तो उस तरह की क्या ये पॉसिबिलिटी है। तो ये एनालिसिस कर रहा है कि देश के अंदर चाइल्ड मैरिज का नंबर वेस्ट बंगाल में बहुत बड़ा है, और दूसरा चाइल्ड मैरिज के कॉन्टेक्स्ट में लोगों का पढ़ा लिखा होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, यानी ये भी एक तरीके से एस्टिमेट्स है। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर की अगर हम बात करते हैं तो बहुत छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। जैसे बांग्लादेश के अंदर जो रोहिंग्या रह रहे हैं, रोहिंग्या जो म्यांमार के एथनिक ग्रुप्स हैं, आ, उनके कैंप्स में आग लगी और बहुत सारे कैंप्स जल गए। तो ये छोटी छोटी न्यूज़ है। आ, पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हो रहे होने वाले हैं फरवरी के अंदर, ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी की रैली थी, इंटरनेट बंद कर दिया, ये अलग अजीबोगरीब डेमोक्रेसी है। म्यांमार में जो इस टाइम पे मिलिट्री रूल के अंदर है, वहाँ पर रेबल लगातार स्ट्राइक कर रहे हैं कंट्री के अंदर, यानी जनता फाइट कर रही है, एक तरीके से बैटल लड़ रही है रेबल्स के अगेंस्ट। और ये बहुत नेचुरल है, जब आप एक तरीके से मिलिट्री रूल के अंदर रहते हैं लगातार, तो आपके अगेंस्ट प्रोटेस्ट होने की पॉसिबिलिटी को आप डिनाई नहीं कर सकते। इसके अलावा कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं, ईरान वाली न्यूज़ हमने लड़ी पड़ी है कि ईरान डेफिनेटली इंटरनली बहुत सारे क्राइसिस को फेस कर रहा है, हमने ये पढ़ा था। अभी जो अटैक हुआ उसके बाद हमने इसके बारे में डिटेल से एनालिसिस किया था कि ईरान डेफिनेटली एक वेस्टर्न एशिया में DEFENCE पार्टनरशिप के हिसाब से बड़ा पार्टनर है, बट ये ऐसा नहीं कि कोई सॉलिड इकोनॉमी हो, सॉलिड DEFENCE पावर, इंटरनल बहुत ज़्यादा क्राइसिस है ईरान के अंदर, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।